घर पर बनाएं मचली का दाना दोस्तो आज बताएंगे घर पर मचली का दाना कैसे बनाएं तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तो आज कल बजार में बहुत से कमर्सियल फीड आ गये हैं कमर्सियल फीट से पंगास मचली अच्छा ग्रोथ कर रही है और IMC मचली भी अच्छा ग्रोथ करती है पर बजार में उपलब्द मचली का फीट काफी कोशली होता है जो करीब 45 रुपे से 60 रुपे किलो तक मिलता है जिसकी बोरिय आपको 2000 के लगबग में मिलती है और यदि आप घर पर मचली का दाना बनाते हैं तो करीब 22 रुपे किलो में आपका दाना त्यार हो जाता है जो 38 से 40 प्रोटीन का होता है जो बजार में उपलब्द मचली के फीट से लगवग आदे दाम में बनकर त्यार हो जाता है हमारी सला है और हमारी कोशिस रहती है मचली पालक कम से कम लागत में ज्यादा से ज्यादा मुनाफ़ा कमाए पंगास मचली जो कैट फिस है और आइमसी मचली जो रोहू कतला ब्रिगेड इंडियन मेजर कार्प है उनके लिए 32 से लेकर 40 तक का प्रोटीन काफी अच्छा होता है अगर आप नए मचली पालक हैं तो घर में ही बनाए मचली का दाना और कमाए अधिक मुनाफ़ा आगे वीडियो में बताते हैं कैसे असान तरीके से बजार जैसा प्रोटीन वाला फिस फेड आप अपने घर में बना सकते हैं दोस्तो उससे पहले यदि आपने हमारा यूटूब चैनल सस्काइब नहीं किया है तो चैनल को सस्काइब कर लेजिए हमारे चैनल पर आपको मचली पालन से जोड़ी और भी वीडियो मिलेंगी जैसे मचली पालन कैसे करे तलाम में आक्सिजन बढ़ाने के लिए देसी जुगाड़ मचली पालन की जानकारी से जोड़ी सभी वीडियो आपको मिल जाएगी तो चलिए वीडियो आगे शुरू करते हैं घर पर मचली का दाना बनाने के लिए आप राइस पालिस ले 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 जिए करीब 100 किलो और 25 किलो सरसो की खली ले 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 जिए 100 किलो ही मक्के का पिसा हुआ आटा ले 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 जिए और 25 किलो कोई भी दाल की खली ले लीजिए एक लीटर ग्रोमीन ले लीजिए ग्रोमीन क्या होता है आगे वीडियो में बताया है पहले जान ले दाना कैसे बनाते हैं राइस पालिस, सरसोगी खली और मक्के के आटों को आपस में अच्छे से मिला लेंगे उसमें करीब आदा लीटर ग्रोमीन मिला दिया जाएगा इसके बाद मसली का दाना बनाने के लिए करीब धाई कुंटल माल तयार है जिसमें आपका धाई कुंटल मसली का दाना बनकर तयार हो जाएगा यदि आपके पास छोटे छोटे दाने बनाने वाली मसीन नहीं है तो आप बने मैटेरियल में पानी मिलाकर अपने हाथ से गोल गोल गुड की तरह बनाकर जैसे गुड की भेली बनती है वैसे बनाकर तलाब में मचलियों को खाने के लिए दे सकते हैं जो बजार के दाने से काफी सस्ता करीब 22-25 रुपे में बन कर घर पर तयार हो जाएगा अब जानते हैं ग्रोमिन क्या होता है ग्रोमिन मचली के दाने में प्रोटीन बढ़ाने के लिए होता है जो दाने में प्रोटीन की मात्रा को बढ़ाता है जो मचलियों की ग्रोथ के लिए काम आता है ग्रोमीन असानी से बजार में उपलब्ध है और एमोजयन पर भी ऑनलाइन आपको मिल जाएगा अगर आप नए मचली पालक हैं तो हमारी सलाह मचली का दाना आप घर पर ही बनाए हमारी कोशिस रहती है कि मचली पालक कम से कम लागत में ज्यादा से ज्यादा मुनाफ़ा कमाए यदि वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे चैनल पर मचली पालन की जानकारी से जुड़ी सभी वीडियो आपको मिल जाएगी